दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। मेरे एक सब्सक्राइबर का सवाल था कि अगर मैं अपने बिजनेस के लिए जीएसटी नंबर ले लेता हूँ तो फिर मुझे जो गवर्नमेंट जीएसटी नंबर देती है उसका validity क्या होता है, क्या उसे कुछ समय के बाद रिन्यूएबल कराना होता है? तो फिर मैंने सोचा क्यों ना मैं इसी टॉपिक पर वीडियो बनाऊं। तो मैं आज के इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगा कि अगर आप एक बार जीएसटी नंबर ले लेते हैं तो फिर क्या इसे फिर रिन्यूएबल कराना होता है, इसका कोई एक्सपायरी डेट होता है। मैं वीडियो में आगे बढ़ूं इससे पहले मैं आप लोग को बेसिक सी बात बता दूं कि किसी भी बिजनेसमैन को जीएसटी नंबर लेने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट देने होते हैं। अगर आपका प्रोप्राइटरशिप फर्म है, ज़्यादातर लोगों का प्रोप्राइटरशिप फर्म ही होता है। आइए मैं आप लोग को प्रोप्राइटरशिप फर्म का मतलब ही बता देता हूँ। मतलब कि आपका जो बिजनेस है उसके मालिक आप अकेले हैं, आप उसके स्वामी अकेले हैं। तो यहाँ पर आपको अपना Aadhaar card, PAN card, passport size photo, Aadhaar link वाला मोबाइल नंबर, मेल आईडी, और अगर आपने रेंट पे ऑफिस लिया हुआ है, दुकान लिया हुआ है, तो फिर रेंट एग्रीमेंट और वहाँ का बिजली बिल, बस आपको इतने सारे ही डॉक्यूमेंट देने होते हैं। फिर आपको जीएसटी नंबर अलॉट हो जाता है। एक मैं और अहम बात बता दूं कि जब आपको जीएसटी नंबर अलॉट हो जाता है उसके बाद से आपको, अगर आप जिस भी स्कीम में आते हैं, मंथली स्कीम में आते हैं, क्वार्टरली स्कीम में आते हैं, कंपोजिट स्कीम में आते हैं, आप जिस भी स्कीम में आते हैं, आपने जो भी स्कीम ऑप्ट किया है उसके अकॉर्डिंग आपको रिटर्न फाइल करना होता है, नहीं तो आपको पेनाल्टी देना पड़ जाएगा। कई लोग यह कहते हैं कि मेरा तो बिजनेस ही नहीं चल रहा है। दोस्तों, आपने एक बार जीएसटी नंबर ले लिया, उसके बाद आपका बिजनेस चले या फिर ना चले उससे कोई भी मतलब नहीं है। आपका जब भी रिटर्न भरने का जो ड्यू डेट है उसके भीतर आपको रिटर्न फाइल करना है, नहीं तो फिर कुछ समय के बाद जीएसटी डिपार्टमेंट आपके जीएसटी को कैंसिल कर देता है, फिर उसके बाद आपको परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। तो आप पहले ही ध्यान रखें कि आप जीएसटी नंबर लें तो उसके बाद आप रेगुलर अपना जीएसटी को फाइल करवाएं। अब यहाँ पर सवाल उठता है कि जीएसटी जो सर्टिफिकेट आपको अलॉट होता है, क्या उसकी कोई validity होती है, क्या उसे फिर रिन्यूएबल कराना होता है? तो इसका जवाब है बिल्कुल भी नहीं। आप एक बार जीएसटी नंबर ले लेते हैं तो उसका कोई भी एक्सपायरी डेट नहीं होता है, उसे रिन्यूएबल नहीं कराना होता है। बस आपको टाइमली रिटर्न फाइल करना होता है। आपने जो भी सेल किया है, परचेज किया है, उसका डिटेल आपको रिटर्न के माध्यम से देना होता है। जीएसटी नंबर लेने के बाद उसका कोई भी एक्सपायरी डेट, कोई validity नहीं होता है। अगर आपको कोई ऐसा कहता है तो आप ऐसी बातों पर ध्यान ना दें। तो दोस्तों, अगर आप हमारे माध्यम से भी जीएसटी नंबर लेना चाहते हैं तो आप हमें पहले इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लें। हमारा इंस्टाग्राम पर यूजर नेम है Pritesh one five eight four. आप हमें वहाँ फॉलो करके हमसे सीधे जुड़कर हमसे बात कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपके मन में और कोई सवाल है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी ज़रूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।